क्या mahendra singh dhoni अगले साल ipl खेलेंगे या नहीं, यह सवाल भारत ही नहीं पूरी दुनिया पूछ रही है। दरअसल ipl की शुरुआत से ही सभी ने कयास लगाया था कि यह साल dhoni का आखिरी ipl होगा, जिसके लिए दर्शक भी उन्हें जमकर समर्थन कर रहे हैं। dhoni जहां जा रहे हैं उनके समर्थन उनकी एक झलक के लिए वहां पहुंच जा रहे हैं। चाहे अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम हो या कलकत्ता का ईडन गार्डन, हर मैदान पीली जर्सी से खचाखच भरा हुआ होता है। पर इसी बीच dhoni के फैंस के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल सुरेश रैना ने उनके रिटायरमेंट को लेकर बड़ा खुलासा किया है। जैसा कि आपको पता है, इस साल सुरेश रैना ने ipl से संन्यास ले लिया है और वो ipl 2023 में कमेंट्री कर रहे हैं। इस बात से हर कोई वाकिफ है कि रैना और dhoni काफी अच्छे दोस्त भी है। ऐसे में रैना ने बड़ा खुलासा करते हुए बताया है कि dhoni से उनकी ipl करियर के भविष्य को लेकर बात हुई थी, जिस पर mahi ने उनसे कहा, मैं ट्रॉफी जीतकर एक साल और खेलूंगा। रैना के इस बयान से ऐसा लग रहा है कि यह dhoni का आखिरी ipl नहीं होगा, वह शायद अगले सीजन भी ipl में पीली जर्सी पहनकर खेलते हुए नजर आएंगे। इतना ही नहीं बल्कि इससे यह भी समझ आता है कि dhoni ipl 2023 की ट्रॉफी जीतने के लिए कितना ज्यादा कॉन्फिडेंट है। जब यह खबर dhoni के फैंस तक पहुंची तो सोशल मीडिया में सभी ने खुशियां जाहिर की, पर एक पोस्ट सबसे ज्यादा वायरल हुआ। वह पोस्ट था कि dhoni के फैन खुद चाहते हैं कि dhoni की chennai super kings ipl 2023 की ट्रॉफी जीत ना पाए, जिससे dhoni एक साल और मैदान में खेलते हुए नजर आएंगे, क्योंकि dhoni ने कहा था, मैं ट्रॉफी जीतकर एक साल और खेलूंगा। इधर आपको बता दें कि इससे पहले भी dhoni ने ipl से संन्यास को लेकर बयान दिया था। दरअसल chennai super kings और लखनऊ के मुकाबले में टॉस के दौरान डेरी मॉरिसन को dhoni ने अपने ipl फ्यूचर को लेकर बड़ा अपडेट दिया था। टॉस के समय जब मॉरिसन ने dhoni से पूछा कि आप अपना आखिरी ipl कैसे एंजॉय कर रहे हैं, तो इस पर dhoni ने कहा कि आपने डिसाइड किया है कि यह मेरा आखिरी ipl है। बहरहाल अब यह देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होगा कि dhoni ipl 2023 का हिस्सा लेते हैं या नहीं। इधर chennai super kings के प्रदर्शन की बात करें तो dhoni की कप्तानी में csk का प्रदर्शन इस सीजन भी सातवें आसमान पर रहा है। चेन्नई 11 मुकाबले में 13 अंक के साथ पॉइंट्स टेबल में दूसरे पायदान पर बनी हुई है। तो ऐसी अपडेट के लिए सोशल संवाद के साथ जुड़ रहे हैं, तब तक के लिए देखते रहे सोशल संवाद। जय हिंद।